दिपिका की पापा ने की शादी की बात चिराग और दिपिका की होगी शादी दिल को तुमसे प्यार हुआ क्यारी वाले विसोट में हम सभी देखेंगे कि चिराग को प्यार का एहसास हो चुका है और वो सबसे पहले दिपिका के पापा को ये बात बताएगा चिराग यश से बात करता और वो कहता है कि वो दिपिका से प्यार करता और इससे शादी करना चाहता है यश शौक्ड है लेकिन वो चाहता है कि पहले वो अपनी बेटी दिपिका से इस बारे में बात करी अब यश दिपिका से बात करने के लिए अकेले दिपिका को मंदिल लेकर आता है क्योंकि वो नहीं चाहता है कि ये बात घर का कोई और सदस से सुने यश दिपिका को बताता है कि चिराग उससे शादी करना चाहता है ये बात सुनकर दिपिका को यकीन नहीं होता है कि जो वो सुन रही है वो सही है इसके बात दिपिका अपने पापा से कहती है कि चिराग दिल के बहुत अच्छे है ऐसलिए वो ऐसी बाते कर रहे है दिपिका को लगता है कि चिराग उससे प्यार नहीं करता है वो सिर्फ दया भावना के वज़िसे ये सारी चीजे कर रहा है इसके बाद दिपिका के पापा उसे समझाते है कि चिराग सच में उसे प्यार करता है लेकिन दिपिका भी भी नहीं मानती है वो कहती है कि लावन्या उसे नफरत करती है तो ये शादी कभी नहीं हो पाएगी अब देखना ये इंट्रेस्टिंग होने वाला है कि क्या चिराग मना पाएगा दिपिका को शादी के लिए आपको क्या कुछ कहना इस पूरी अपडेट को लेकर आप अपना उपन्यन हमें कॉमेंट के जरीए जरूर बताईए और साथी टेलेविजन से जुड़ी सभी लेकर अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल को